हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? Welcome back to my channel. I hope कि सब लोग अच्छे होंगे। ब्लॉग विद बबीता चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो बस वीडियो को करते हैं स्टार्ट और आप लोग देखना ना भूलिएगा। और पहले तो आप लोगों सभी व्यूवर्स के मेरे बहुत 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 धन्यवाद। और आज मैं आप लोगों से एक बात साफ साफ कह देना चाहती हूँ कि देखिए, आप लोगों का कमेंट आता है, बहुत अच्छा लगता है, आप लोग बहुत अच्छे हो। और आ, मतलब मैं जानती हूँ कि आप लोग कितने अच्छे हो, बट कुछ लोग ऐसे हैं जो नहीं समझ रहे हैं और वो भी बहुत अच्छे हैं, ऐसी बात नहीं है कि नहीं अच्छे हैं। लेकिन जैसे ऑनलाइन नंबर लेने के लिए मैंने एक वीडियो में अभी दो दिन पहले बोला था, आज मैं फिर से बता रही हूँ कि देखिए वो ऑनलाइन नंबर के लिए ज़िद मत किया करिए, प्लीज़ मत लिखा करिए और अच्छा नहीं लगता है। देखिए एक बार मैं आपको अगर मना कर दी हूँ तो उसके कारण, उसके पीछे कुछ कारण होगा, तो प्लीज़ आप लोग खुद ना परेशान होइए और मुझे भी मत परेशान करिए, क्योंकि ऑनलाइन नंबर देने की कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन देखिए बहुत सारे लोग इतने अच्छे हैं कि जो कि कहते हैं ना कि ऑनलाइन बहुत ख़राब होते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत सारे लोग बहुत अच्छे हैं, बट आप समझ सकते हैं कि हम हाउस वाइफ हैं और हाउस वाइफ के पास कितना काम रहता है वो तो आप लोग जानते ही होंगे। और आप लोग भी घर से हैं, बाहर से नहीं हैं। तो चलिए इस बात टॉपिक को यहीं पे हम चेंज कर देते हैं, क्योंकि आप लोग समझ गए होंगे मैं जो कहना चाह रही हूँ। तो बहुत ज़्यादा काम रहता है, अगर मैं नंबर दे दूँ और आप लोग से बात ना करूँ तो भी आप लोग नाराज़ होंगे। तो वैसे मैं नहा चुकी हूँ और बस जो डेली यूज का कपड़ा है उसको मैंने धुल रही हूँ। धुलने के बाद मैं सीधे किचन में नहीं जाऊँगी। आप लोग सोचते होंगे ना सीधे किचन में जाएँगे, किचन में नहीं आज जाने वाली हूँ। ऐसे मतलब रोज़ नहीं, जैसे देखिए किचन में जाएँ जाऊँ या पूजा करूँ या काम करूँ, यही सब है हम लोगों के हाउस वाइफ वाइफ के रूटीन, जो कि यहीं पे घर से ही स्टार्ट होता है, घर से ही ख़त्म हो जाता है। तो आप लोग बहुत अच्छे हैं और बहुत ज़्यादा सपोर्ट किए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और वैसे भी मैं भी बहुत मेहनत करती हूँ। तो बस देख।
सासू जी के लिए मैं खाना निकाल रही हूँ और सासू जी को डॉक्टर ने एकदम साफ साफ मना कर दिया है कि मतलब उनको गरम मसाले से बनी कोई भी चीज़ मत दीजिए, दाल, सब्ज़ी। लेकिन अब ये हो नहीं पाता है क्योंकि इतना परहेज़ ना वो कर सकती हैं, ना हम ही कर सकते हैं क्योंकि भाई कर इसलिए नहीं सक रहे हैं कि हम यहाँ पे बिज़ी इतना ज़्यादा हो गए हैं और उसके बाद और यहाँ पे मैं अब करूँगी भगवान जी की पूजा। तो सबसे पहले पूजा करने से पहले भगवान जी के जो है मंदिर हम साफ़ करते हैं और साफ़ करने के बाद भगवान जी को स्नान कराते हैं। तो चलिए फटाफट पूजा कर लेते हैं और यहाँ पे मैं पिन नहीं लगाई थी साड़ी में तो मैंने सोचा पहले पिन लगा लेती हूँ। और वैसे आज मैं आपको बताऊँ, आज मैंने कमेंट्स देखा एक लोगों का और वो उन्होंने मुझसे पूछा कि अपनी एज बता दीजिए और आपकी एज क्या है, आप कहाँ से हो। तो इससे पहले कि मैं उन्हें बता पाती कि मैं कहाँ से हूँ और मुझे हँसी आ गई। तो उसमें मेरा एज भी पूछे हैं और उसमें लिखे हैं कि आप पचास साल की हो या पचपन की। <laughs> तो मुझे हँसी आ गई। तो हमने कहा, नहीं नहीं, पचास नहीं, पचपन की नहीं, साठ के, पूरी पूरी साठ के हैं भाई। तो हमने सोचा कि मैं आपके साथ, आप सबके साथ शेयर करूँ। अगर आप सुन रहे होंगे तो आप भी सुन लीजिए, हँसी आएगी ना आपको भी। तो एज तो भाई हम लोगों के सभी हो जाते हैं। आज आप बच्चे हो तो कल आप बड़े होंगे, कल हम बच्चे हैं तो कल हम भी बड़े होंगे। बच्चे तो अब नहीं होंगे क्योंकि हम लोग धीरे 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 करके बढ़ेंगे, फिर उसके बाद धीरे धीरे करके ऊपर भी पहुँच जाएँगे। क्योंकि कुछ लोग तो बहुत अच्छा काम करे रहते हैं यहाँ पे तो सब लोगों की भला करे रहते हैं सबके बारे में सोचे रहते हैं। तो उनका जो है बुढ़ापा कहिए, और जब वो वृद्ध हो जाते हैं तो उनका अच्छा हो जाता है, अच्छे से बीत जाता है। और जो नहीं अच्छा किए रहते, जैसे हम लोग, जैसे हम हैं, नहीं अच्छा किए रहते तो फिर तो भैया यहीं पे सारा स्वर्ग नर्क है ना। और मैं यहाँ पे आ गई हूँ पूजा करने, और मैं यहाँ पे <laughs> दो बार हो गया ऐसे मैं रेड कलर की साड़ी पहनी थी। ऐसा क्यों करती हूँ मैं वो बताती हूँ आपको। मैं जब छत पर आती हूँ ना तो कपड़े उपड़े का बकेट भी लिए रहती हूँ और मतलब जो भी ज़रूरत के सामान रहते हैं, जैसे कि जल चढ़ाने के लिए लोटा और अक्षत के लिए चावल, ऐसा कुछ करके। तो आन जब साड़ी पहन के आते हैं ना तो पैर फंसने लगता है लगता है भैया कहीं गिर ना जाए, तो फिर साड़ी कमरे में फंसा देते हैं और कमर से याद आई कि मुझे एक कमेंट आ रहा है कि आप कमर में जो है चाबी का गुच्छा लटकाइए तो चाबी तो गुच्छा तो बहुत अच्छा लगता है। आ, कमेंट आपका अच्छा है बट गुच्छा जब मतलब खजाना उना ज़्यादा होता है ना तो बहुत ढेर सारा गुच्छा रहता है। तो चलिए वैसे हालाँकि मैं कर दूँगी मैं मुझे याद भी है तो प्लीज़ आप मेरी एक बात सुन लीजिए कि कहने के बाद थोड़ा सा टाइम दिया करिए, कम से कम उसके लिए मैं तैयार हो जाऊँ बनाने के लिए। ये चीज़ है ना, टाइम निकालना पड़ता है। तो बस मेरा यहाँ पे सूर्य देवता को जल चढ़ चुका है तो सोच रही हूँ कुछ ना तो कुछ तो जो है कि पाप कम कर लूँ। पूजा पूजा ही करके कुछ ना कुछ तो पाप कम ही हो जाए। और वैसे जैसे कि मैंने बताया ना कि सारा स्वर्ग नर्क यही धरती पे ही है, आप लोग सभी लोग जानते ही हैं, सभी लोग अच्छे वाले हैं क्योंकि <laughs> पाप तो करते नहीं हैं ना। तो बस जल चढ़ाने के बाद यहाँ पे डाल रही हूँ कपड़े। कपड़े डालने के बाद नीचे जाऊँगी क्योंकि सासू जी को तो खाना मैंने दे दिया है। और अभी मैं मैं बची हूँ और श्रेया है आ, मेरा लड़का है तो हम तीन लोग अभी बचे हुए हैं और इन लोगों के लिए दाल को मुझे गर्म करना पड़ेगा। जैसे कि मौसम ठंडा हो गया ना तो दाल एकदम ठंडी हो जाती है और जब ठंडी हो जाती है ना तो मज़ा नहीं आती है। और सासू जी को जब मैं दी थी ना तो उस समय बहुत ज़्यादा गर्म नहीं थी, बहुत ज़्यादा ठंडी नहीं थी मतलब नॉर्मल थी। और बट अब तो ठंडी हो गई होगी। तो यहाँ पे आप लोगों की रिक्वेस्ट पे मैं साड़ी पहनी थी और साड़ी तो एक बार धुलो फिर बोरिंग लगता है। और जब सिल्क की साड़ी हो ना, वो भीगी रहती है ना तो जैसे आप डालिए ना तो चिप, एक दूसरे में चिपकने लगती है। फिर देखिए यहाँ पे दिक्कत होती है ये जो मतलब फैलाने में। और थोड़ी देर अगर ये इसका पानी सूख गया है या मशीन में आप डाल देते हैं ड्राई करने के लिए तो बड़े अच्छे से ये जो है सूख जाएगा और बहुत अच्छे डाला मतलब डारे पर फैल जाएगा और सूखता बहुत जल्दी है। ये चीज़ तो है और पहनने में भी ठीक है, ऐसी बात नहीं है, पहनने में भी अच्छा लगता है। और आज मैंने ना बक्से को, को खोला था और उसमें से कुछ कपड़े, कुछ पुरानी साड़ी जो मेरी हैवी वर्क की थी उन सारे को निकाल के मैंने सेट किया है। और लग रहा है यार कैसे इन साड़ियों को पहनेंगे। और मतलब और वो भी हैवी और जिसका हर सीज़न में हर तरह की अलग अलग साड़ियाँ मार्केट में आ जाती हैं। तो जैसे ही आ जाती हैं तो सब लोग सोचते हैं, भैया ये तो बड़ी पुरानी है, बहुत पुराने साल की साड़ियाँ रखी है। लेकिन अब ये बताइए कि अगर जो चीज़ है तो उसको हम बाहर तो फेंक नहीं सकते हैं ना तो यही चीज़ होता है। और।
क्या किया जा सकता है।
तो बस छत पे जो छत का काम था वो ख़त्म हो गया है। पौधों में पानी डालना था, नहीं डालेंगे, मन नहीं कर रहा डालने का। वैसे मौसम भी थोड़ा सा नरम हो गया है ना, जैसे कि आज उतना टाइट धूप नहीं है तो गमले का पानी जो मतलब जो नमी है वो सूखी नहीं है, इसलिए नहीं डालेंगे। और लगी है जोरों की भूख तो चलिए नीचे चलते हैं। कपड़ा फाइनली डाल चुके हैं।
तो यहाँ पे हमने कपड़े जो लेके आई थी वो भी डाल दी हूँ और सारे गमले में मैंने पानी भी डाल दिया है। और वैसे भी वीडियो लंबा हो रहा है तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, नए ब्लॉग के साथ। आई होप कि आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना में कंजूसी मत करिएगा। Bye bye, take care, thank you for watching friends.